Germany में Masters करने के लिए कितना खर्चा लगेगा, चलिए बात कर लेते हैं। तीन टाइप के खर्चे आपके इंपॉर्टेंट होते हैं। बिफोर एडमिट, जिसका मतलब है कि एडमिशन से पहले आपका कितना खर्चा होगा। आफ्टर एडमिट या फिर ड्यूरिंग the visa procedure, जिसका मतलब है कि जब आपको वीजा लगवाना है तो उस सारे procedure में आपके कितने पैसे लगेंगे। और आखिरी खर्चा होगा आफ्टर वीजा, कि वीजा मिलने के बाद आपको और कितना एक्सपेंस लगेगा। मैं स्टेप बाय स्टेप इन तीनों एक्सपेंसेस के बारे में बात करूंगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपको क्लैरिटी मिल पाएगी कि आपका टेंटेटिव कितना खर्चा हो सकता है आपकी Masters पढ़ने के लिए Germany में। सबसे पहला खर्चा आपकी University ट्रांसक्रिप्ट्स, जिसका मतलब है कि अगर आपने ऑलरेडी बैचलर्स इंडिया में की हुई है तो आपको एक कंसोलिडेटेड मार्कशीट चाहिए होगी अपनी बैचलर University से, जो कि कभी-कभी कई केसेस में पाँच सौ रुपये की होती है, हज़ार रुपये की होती है। आपको चार से पाँच कॉपीज़ आप अपने पास रख लीजिए। अब ये ट्रांसक्रिप्ट्स काम कहाँ आती है मैं उसके बारे में बात कर लेता हूँ। कभी-कभी क्या होता है कि जब आप यूनिअसिस्ट पे अप्लाई करेंगे या फिर डायरेक्टली किसी University के पोर्टल पे अप्लाई करेंगे तो वो तो वैसे तो आपसे इस टाइम पे फोटो कॉपीज़ मांगेंगे, बट हो सकता है इन फ्यूचर जैसे कि हमें ये चीज़ ओरिजिनल फॉर्म में चाहिए है, जिसका मतलब है कि बेस्ट रहेगा कि आप एक एनवेलप में अपनी सारी सेमेस्टर मार्कशीट्स को इकट्ठे एक एनवेलप में बंद करवा के रख लें, विच वुड बी ओरिजिनल, और ऐसी ओरिजिनल कॉपीज पांच रख लें। तो इसका ओवरऑल जो खर्चा होगा वो होगा फाइव थाउजेंड रुपीज़। इस मोमेंट पे शायद आपको पता नहीं होगा कि आपको डायरेक्टली University पे अप्लाई करना है कि University के डायरेक्ट पोर्टल पे अप्लाई करना है, तो बेस्ट रहेगा कि आप चार से पांच कॉपीज बना लें ताकि आपको फ्यूचर में वापस अपनी बैचलर University के पास ना जाना पड़े। तो इसका खर्चा होगा पाँच हज़ार रुपये। इसके बाद आता है आपका फोटो कॉपीज, डॉक्यूमेंटेशन, आपको कोई भी चीज़ें करानी है तो उसका हम मिसलेनियस हज़ार रुपये रख लेते हैं। इसके अलावा आपके लिए आज के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से इंपॉर्टेंट होगा एपीएस फीस, जो कि है अठारह हज़ार रुपये। इसके बाद आइल्स की फीस जो कि साढ़े सोलह हज़ार के आसपास होती है। हाँ, कहीं कहीं केसेस में ऐसा भी होता है कि आपकी बैचलर्स का डिग्री का सर्टिफिकेट कि आपने वो इंग्लिश में की हुई है चल जाता है, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप आइल्स एग्जाम देके ख़त्म करो, क्योंकि किसी ना किसी स्टेज पर शायद ऐसा हो सकता है कि आपको किसी University में अप्लाई करना हो जहाँ पे आपकी आइल्स रिक्वायर्ड हो, तो बेस्ट है कि आप उसको स्टार्टिंग में ही दे दें। फिर आती है आपकी यूनी असिस्ट की फीस। अगर आपने Germany में अप्लाई करना है अपनी Masters के लिए तो काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ में आप डायरेक्टली अप्लाई नहीं करते, आप करते हैं यूनी असिस्ट पे अप्लाई और वहाँ से आपकी एप्लीकेशन आगे फॉरवर्ड होती है, जिसका मतलब है कि अगर आप एक University पे अप्लाई कर रहे हैं तो वहां पे आपकी फीस होगी सेवेंटी फाइव यूरोस और सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ की plus thirty plus thirty plus thirty. तो हम ये लगा लेते हैं इस केस सिनेरियो के हिसाब से कि आप छः यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर रहे हैं तो आपका लगभग लगेगा टू ट्वेंटी यूरोस, जो कि होता है तेईस हज़ार रुपये। ये सारा खर्चा होगा आपका बिफोर एडमिशन, जो कि होता है सिक्सटी फाइव थाउजेंड INR। अब बात कर लेते हैं कि अगर आपकी एडमिशन हो गई है तो अब किस टाइप का खर्चा होगा आपका। सबसे पहले तो आपकी आती है वीज़ा फीस। वीज़ा फीस जो कि होती है सेवन थाउजेंड रुपीज़। इसके बाद आता है आपका of course travel and health insurance, जो कि आप अपने वीज़ा के लिए करवाएंगे, जो कि तीन से साढ़े तीन हज़ार रुपये में आराम से हो जाता है। आपको तीन महीने का करवाना होता है मिनिमम, स्टार्टिंग में आपका कवर्ड होती हैं सारी चीज़ें एटसेट्रा। ये आपको बहुत सारी वेबसाइट्स मिल जाएंगी जहाँ पे आप अपनी हेल्थ इंश्योरेंस करवा सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट खर्चा जो आपका वीज़ा से पहले होगा वो है आपका Blocked Account, जो कि दो हज़ार चौबीस के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से है eleven thousand two hundred and eight euros, जिसका मतलब है कि आपको लगभग चाहिए होंगे साढ़े दस लाख रुपए अपने Blocked Account में, जो कि हर महीने के हिसाब से आपके जर्मन अकाउंट में आते रहेंगे जब आप Germany में आएंगे। इसके बाद जब आप अपना वीज़ा लगवाने जाएंगे तो कभी-कभी ऐसा होता है कि एम्बेसी या फिर वीएफएस आपको बोलता है कि आपको कंफर्मेशन रिसिप्ट भी दिखानी है कि आपने फर्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस दे दी है या फिर आपने कोई टोकन मनी दे दी है, आपका एनरोलमेंट हो गया है। तो अगर हम एक एवरेज केस लगाएं तो मान लीजिए कि हमारी सेमेस्टर फीस है हज़ार यूरोस, जो कि होता है नब्बे हज़ार रुपये। तो इस पूरी कैटेगरी के हिसाब से हमारा टोटल खर्चा हुआ Blocked अकाउंट मिला के साढ़े ग्यारह लाख रुपए। तो अब तक का हमारा टोटल खर्चा हो चुका है बिफोर एडमिशन का सिक्सटी फाइव थाउजेंड और Blocked अकाउंट और ड्यूरिंग वीज़ा वाले procedure का साढ़े ग्यारह लाख रुपए, जो कि बनता है बारह लाख पंद्रह हज़ार। मैं कहता हूँ आप साढ़े बारह लाख रुपए लगा लीजिए। अगर आपको लग रहा है कि ये इन्वेस्टमेंट अभी बहुत ज़्यादा है, मैं आपको डेफिनेटली सजेस्ट करूंगा कि अगर आप एक इंटेलिजेंट इंसान हैं या फिर आप स्ट्रीट स्मार्ट इंसान हैं या फिर आप एक पेरेंट हो सकते हैं जिसको लग रहा है कि ओके मेरा बच्चा would be able to take care of themself, तो आप डेफिनेटली ये पैसा इन्वेस्ट करें। आप लोन भी ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि your child और you yourself would be able to manage nicely, आप डेफिनेटली ये लोन लो, क्योंकि आप बेस्ट इन्वेस्टमेंट करोगे अपने फ्यूचर में। कोई पॉइंट नहीं है आपका इंडिया में बैठ के नौकरी करने का। अगर आपने सोच लिया है कि आपको अगले पंद्रह से बीस साल नौकरी ही करनी है तो Masters होना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप कॉर्पोरेट में घुसेंगे तो वहाँ पे आप ऊपर सिर्फ और सिर्फ अपनी मास्टर और एजुकेशनल बैकग्राउंड की वजह से ही जा सकते हैं। ऐसा सोचने की जरूरत नहीं है कि सिर्फ बैचलर से भी काम चल जाता है, चल जाता है अगर आपको बिजनेस करना है, बट अगर आप श्योर हैं कि दस से पंद्रह साल मुझे नौकरी करनी करनी है तो Masters में इन्वेस्ट ज़रूर करें। इन सारे खर्चों के बाद आता है कि मान लीजिए आपका वीज़ा लग चुका है, अब किस टाइप के खर्चे होंगे। सबसे बड़ा खर्चा पहला आता है आपके घर का डिपॉजिट, कि जहां पे भी आपने घर लिया है, हो सकता है कि आपने वीज़ा अपॉइंटमेंट में भी ये डॉक्यूमेंट दिखाना था या फिर आप वहां पे होटल कंफर्मेशन दिखा दें, बट होटल कंफर्मेशन दिखाने के बाद अब जब आपको सच में एक घर चाहिए तो आपके लिए एक अपफ्रंट कॉस्ट लगेगी उस घर का डिपॉजिट। अब वो रियली डिपेंड करेगा कि वो पाँच सौ यूरो है कि आठ सौ यूरो है और उस घर का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे है, उस पर डिपेंड करेगा आपके घर का डिपॉजिट। पर हम एक एवरेज नंबर लगा लेते हैं पाँच सौ यूरो के हिसाब से, तो आप पचास हज़ार रुपये साइड कर लीजिए, ये आपका घर का डिपॉजिट होगा। हो सकता है कि आप स्टार्टिंग में जाएँ, आप स्टार्टिंग में एक छोटा सा घर ले लें और आपको अब सोचा आपने कि दो महीने के बाद मैं घर चेंज कर लेता हूँ, मैं स्टार्टिंग में आया था, मैंने ऐसी कुछ भी किसी भी चीज़ को हाँ बोल दिया, अब मैं अपने एक साल के लिए दो साल के लिए ये वाला घर लेता हूँ। तो इस रीज़न की वजह से आपको चाहिए होगा बैकअप कैश, जिसका मतलब है कि हो सकता है आपको दूसरे घर का डिपॉजिट देना हो, क्योंकि पहले घर का डिपॉजिट इमीडिएटली शायद एक हफ्ते में आपको वापस ना मिले, कहीं कहीं केसेस में दो महीने बाद मिलता है, कहीं केसेस में छः महीने बाद मिलता है। तो बेटर रहता है कि आप थोड़ा सा बैकअप कैश अपने पास रखें, जो कि एडिशनल पचास हज़ार रुपये हो गया। तो इन चीज़ों का भी ज़रूर ख्याल रखें। फिर आता है कि आपका फर्नीचर एंड होम सेटअप, कि आपने घर फर्निश लिया है कि नहीं लिया है, आपको टेबल चेयर बेसिक चीज़ें चाहिए होंगी। अगर वहाँ उन्होंने सिर्फ बेड प्रोवाइड कर दिया है तो आपको डेफिनेटली एक वर्किंग डेस्क चेयर ये सारी चीज़ें डेफिनेटली चाहिए होंगी। तो इसके लिए आप एडिशनल बीस हज़ार रुपये रख लीजिए। और इस बीस हज़ार में हो सकता है आपकी किचन इलेक्ट्रॉनिक्स भी थोड़े से कवर्ड हो। नॉर्मली मोस्टली आपको घरों में यहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाती हैं, बट जस्ट इन केस आप बैकअप के लिए ये बीस हज़ार रुपये ज़रूर रखें। फिर आता है आपका खर्चा फ्लाइट का, जो कि वन वे फ्लाइट होगी, जो कि बहुत आराम से तीस हज़ार में हो जाता है। और इसके बाद हम रख लेते हैं दस हज़ार रुपये फॉर मिसलेनियस, सारे किचन यूटेंसिल्स, क्रॉकरी से लेके मसाला ट्रे से लेके आपकी एक्सटेंशन वायर तक, आपका यूनिवर्सल अडेप्टर, ये सारे खर्चे दस हज़ार रुपये में हो जाएंगे। अब ऑफकोर्स थोड़ा सा सब्जेक्टिव केस होगा कि आप जो अपना विंटर गियर ले रहे हैं, कि अगर आप विंटर बैच के लिए आ रहे हैं तो उसमें आपको जैकेट्स चाहिए होंगी क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा ठंड है एटसेट्रा, वो हर बंदे का खर्चा अलग होता है। बट मैंने ओवरऑल इस चीज़ का मिसलेनियस का दस हज़ार रुपये लगा लिया। तो वीज़ा मिलने के बाद की पूरी कैटेगरी का आपका खर्चा होगा लगभग दो लाख दस हज़ार रुपये, जिसका मतलब है कि आपका टोटल खर्चा इन तीनों कैटेगरीज का बनता है सिक्सटी फाइव थाउजेंड प्लस ग्यारह लाख पचास हज़ार प्लस दो लाख दस हज़ार, ये बनता है टोटल चौदह लाख तीस हज़ार रुपये, fourteen lakhs thirty thousand rupees. मैं कहता हूं कि आप सारी चीज़ों को मिसलेनियस ऐड करके पंद्रह लाख बजट रख लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि शायद आपको पहले लैपटॉप लेना हो, हो सकता है आपके केस में आपने जर्मन सीखी हो या फिर जर्मन सीखनी हो तो उसका A one A two B one का खर्चा भी हम ऐड कर लेते हैं। तो इन एनी केस किसी भी इंडिविजुअल के लिए पॉसिबल है Germany में Masters पे आने के लिए पंद्रह लाख रुपए में आना, कंसिडरिंग कि आपकी सेमेस्टर फीस हज़ार से कम है। अब बात करते हैं कि अगर कोई यहाँ पे ऑलरेडी आ चुका है तो वो सोच रहा है कि मैं अपनी सेकंड या थर्ड सेमेस्टर की फीस कैसे दूंगा। लेट मी टेल you कि Germany में जब आप नौकरी करेंगे, इररिस्पेक्टिव आप ऑफिस में कर रहे हैं कि पार्ट टाइम कर रहे हैं, आपको मिलेगा साढ़े बारह यूरोस पर आवर और आपको हफ्ते में बीस घंटे करना अलाउड होता है और चार हफ्तों के हिसाब से ये होता है हज़ार यूरोस। अब इस हज़ार यूरो का मतलब है कि आपको नब्बे हज़ार यहाँ पे आप कमा पाएंगे दूसरे तीसरे चौथे महीने से, डिपेंडिंग ऑन आपको कब मिलती है। कोई ना कोई नौकरी मिली जाएगी, इस टाइम पे नहीं लड़ते कि कौन सी नौकरी मिलने वाली है, आपको इससे ज़्यादा पैसे मिल सकते हैं, हो सकता है आप बीस की जगह बाईस घंटे काम करें, बहुत सारे सिनेरियोज है। But in any case clearly possible है कि जब आप यहाँ पर लैंड हुए तो आपको घर से पैसे फिर से नहीं मंगाने पड़ेंगे, एज लॉन्ग एज आप बहुत सारे यूरोप ट्रिप में नहीं घूम रहे हैं, आप बहुत सारी कंट्रीज में जाके खर्चा नहीं कर रहे हैं। स्टार्टिंग में you are staying humble कि मैं थोड़ा सा पहले अपना बेस बना लेता हूँ या बना लेती हूँ, उसके बाद मैं आराम से ट्रैवल करूँगी। तो पंद्रह लाख से ऊपर तो आपको डेफिनेटली नहीं चाहिए होगा। एक समझदार इंसान के लिए, एक हार्डवर्किंग इंसान के लिए इतना अमाउंट बहुत होता है, इसके बाद आपको घर से मंगाने की जरूरत नहीं पड़ती। मैं आपको बता रहा हूँ कि इट्स मैनेजेबल। हाँ, लोग बोलते हैं कि नौकरी ढूंढना टफ है, ओके, प्रोफेशनल नौकरी ढूंढना टफ हो सकता है, बट बाकी बहुत नॉन और जॉब्स भी हैं जो कि आपको मिल जाती हैं, जिनमें भी पैसे हैं, तभी लोग यहाँ पे सस्टेन कर पाते हैं। तो आपका भी मैनेज हो जाएगा, आपको पहले से डरने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी सेमेस्टर फीस बहुत ज़्यादा हाई नहीं है तो आप डेफिनेटली ये सोच के चलें कि आज से एंड तक आपका पंद्रह लाख खर्चा होगा ही होगा। अब ये भी पॉसिबिलिटी है कि आप, आपका जो Blocked अकाउंट है वो वहीं का वहीं पॉज हो जाए, क्योंकि आप मंथली कमा रहे हो, तो टेक्निकली आपका पूरा Blocked अकाउंट जब फ्री होगा तो आपके पास वो पैसे भी पड़े होंगे और उसमें से भी आप थोड़े थोड़े पैसे ले लें तो भी आप अपनी सेमेस्टर फीस पे कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखें, ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। और कभी कभी ऐसा होता है कि लोग सोचते हैं हम एक फॉरेक्स कार्ड ले आते हैं, अगर आपको फॉरेक्स कार्ड फ्री में मिल रहा है तो आप ले आइए, आपको कोई नुकसान नहीं है उस चीज़ का, नहीं तो आप कैश इन हैंड रखिए। Germany में कैश भी हर जगह चल जाता है, जब आप यहाँ पे आएंगे अपना बैंक अकाउंट खोलेंगे तो उससे पहले भी आपको कैश चाहिए होगा एक दो महीने के हिसाब से, जो कि हमने ऑलरेडी नंबर्स में इंक्लूड कर लिया है। तो फॉरेक्स कार्ड शायद इतना ज़रूरी भी नहीं है, आप अपने पास कैश रखें। और बहुत सारे इंडियंस एटसेट्रा लोग हैं आसपास, तो आपको इतना डरने की ज़रूरत नहीं है कि what if मेरा ये हो गया वो हो गया, आप आराम से मैनेज कर लोगे, इतना स्ट्रेस मत लो।
इसके अलावा इफ़ यू आर थिंकिंग कि आपको कंटेंट क्रिएशन करनी है, आपको कुछ और करना है, तो ऑफकोर्स आपका ट्राईपॉड या माइक एटसेट्रा ये सारी चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी in order to document your journey. And अगर आप लैपटॉप और फोन इस खर्चे में इंक्लूड नहीं कर रहे हो तो बहुत आराम से आपका 15 लाख में चीज़ें हो जानी चाहिए। तो definitely go for it, it would be the finest investment that you will make for your future. I hope इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्लैरिटी मिल गई होगी कि आपका खर्चा किस किस टाइप का होगा। There are so many content creators related to Germany और studying in Germany. Feel free to reach out to them और जस्ट डू योर ओन रिसर्च आराम से बैठ के कि इस शहर में मेरा इतना खर्चा हो सकता है, मेरी प्रोफाइल के हिसाब से मुझे इस टाइप की जॉब मिल जाएगी या नहीं मिल जाएगी। सारी चीज़ें आप घर बैठ के आराम से रिसर्च कर सकते हैं। तो spend some time on that. And definitely if you have any questions, feel free to reach out to us via email or via our Instagram page. And if you still have any questions, do write them in the comments. तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। ऑल द वेरी बेस्ट। डरने की कोई जरूरत नहीं है, डेफिनेटली ट्राई करना। एक्सपेंस ब्रेकडाउन आपके सामने है, तो all the very best, do try. See you next time.